Hello and अस्सलाम वालेकुम beautiful people, how are you all? I hope you all are fine and doing very very well. Myself Shamim, आप सबका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। और आज के इस लेक्चर में हम subsidiary alliance पढ़ने वाले हैं। आज के इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? subsidiary alliance। ठीक है, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि अगर आप यहां से ये टॉपिक पढ़ लेते हैं अच्छे से, वीडियो के एंड तक बने रहते हैं, तो आपको इस टॉपिक को फिर से पढ़ने की, कहीं से भी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, लेकिन इससे पहले मैं एक छोटी सी गुजारिश करता हूं कि इस चैनल पर अगर आप नए हैं या अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है, आपकी इस चैनल को बहुत ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है। ठीक है, मोटिवेशन के लिए, कॉन्फिडेंस के लिए, ताकि हम आपके लिए कंटेंट लेते आ रहे। चलिए शुरू करते हैं, ज़्यादा वक्त नहीं लेते हैं। subsidiary alliance समझते हैं क्या है। आ, ये पॉलिसीज थी, दो मेन पॉलिसीज जो ब्रिटिशर्स ने इंप्लीमेंट की थी, एक subsidiary alliance और दूसरा था doctrine of lapse. Doctrine of lapse को हम अगले वीडियो में अच्छे से पढ़ने वाले हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको subsidiary alliance पढ़ाऊंगा। ये एक्चुअली क्या थी, ये एग्रीमेंट्स थे जिनके दरमियान मुआहिदे थे ब्रिटिशर्स और इंडियंस, इंडियन रूलर्स के दरमियान। और किस तरह के मुआहिदे थे, किस तरह के एग्रीमेंट्स थे, चलिए आगे देखते हैं। The subsidiary alliance was a policy employed by the British East India Company to expand its control over Indian princely states. ये subsidiary alliances जो थी, ये एक्चुअली एक पॉलिसी थी जो लगाई थी किसने, जो बनाई थी ईस्ट इंडिया कंपनी ने। किस मकसद के लिए? अपना कंट्रोल बढ़ाने के लिए। जो इंडियन प्रिंसली स्टेट्स हैं जिन पे इनडायरेक्ट रूल है ब्रिटिशर्स का और वहां पे डायरेक्टली रूल कर रहे हैं इंडियन इंडियन रूलर्स, उन पे ये अपना कंट्रोल, अपना कब्जा और बढ़ाना चाहती थी। कौन? East India Company. Under this policy, the Indian rulers have to accept the presence of British force, known as subsidiary force within their territories. इस पॉलिसी के मुताबिक, subsidiary alliance के मुताबिक करना क्या था इंडियन रूलर्स को, उन्हें ब्रिटिश फोर्स की प्रेजेंस को एक्सेप्ट करना था और इसी को सब्सिडरी फोर्स भी कहते हैं। कहां एक्सेप्ट करना था? अपनी टेरिटरीज में, जहां पे वो रूल कर रहे हैं, जो एरियाज उनको दिए गए हैं रूलिंग के लिए, वहां पे उन्हें कौन सी आर्मी, कौन सी फोर्स बिठानी है? ब्रिटिशर्स की। ठीक है, मतलब वहां पे कंट्रोल अब ब्रिटिशर्स का होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। The subsidiary force would be maintained and paid by the Indian rulers. और देखो, जो सब्सिडरी फोर्स होगी, मींस की जो ब्रिटिश फोर्स होगी, ब्रिटिश आर्मी होगी, उसको मेंटेन भी कौन करेगा, उसका खर्चा भी कौन उठाएगा, उसको पे कौन देगा, उसकी सैलरीज वगैरह भी कौन पे करेगा? Indian ruler. जो रिसोर्सेज एक्सप्लॉइट होंगे वो होंगे इंडिया के, ठीक है, इंडियन रूलर्स के, जो घाटे में हैं, घाटे में इंडियन रूलर्स हैं और इंडिया के लोग हैं, क्योंकि अब टेरिटरीज को एनेक्स किया जा रहा है, टेरिटरीज के ऊपर रूल किया जा रहा है, किन के थ्रू? सब्सिडरी फोर्सेस के थ्रू, मींस ब्रिटिशर्स के थ्रू। वो जो चाहेंगे वो कर सकते हैं। ठीक है, इस तरह से ये एक एग्रीमेंट था, एक पॉलिसी थी subsidiary alliance, जिसमें क्या करना था, मेन इसका काम यही था कि इसमें आपको ये याद रखना कि ब्रिटिश फोर्स को एक्सेप्ट करना था, ब्रिटिश फोर्स को अपनी टेरिटरीज के अंदर इंडियन रूलर्स को एक्सेप्ट करना था और उन ब्रिटिश फोर्सेस को पे भी देनी थी, उनको मेंटेन भी रखना था। अब कुछ की फीचर्स हम देखते हैं subsidiary alliance के, इसके मेन इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या हैं। Number first is defence. Number first is defence. The Indian rulers would be obligated to accept the British for defence purposes to protect their states from external threats.
देखिए क्या था, इंडियन रूलर्स को जरूर ब्रिटिश आर्मी को, ब्रिटिश फोर्स को एक्सेप्ट करना था। किस चीज के लिए? डिफेंस पर्पज के लिए, ताकि एक्सटर्नल थ्रेट्स जो थे, जो बाहर से हमले हो रहे थे, उनसे बचने के लिए, अ, इंडियन रूलर्स को ब्रिटिश की आर्मी रखनी थी। ठीक है, इ-, इस चीज से ऑब्लिगेट रहना था, ये एक्सेप्ट करना था इन्हें। ठीक है, ये कुछ की फीचर थे subsidiary alliance के। नंबर फर्स्ट पे हमने देखा डिफेंस। और बीच में मैं आपको बता दूं कि अगर आपको ये हैंड रिटन नोट्स चाहिए हो तो आप मुझे इस दिए हुए नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं, या आपको ग्रुप, अ, डिस्क्रिप-, डिस्क्रिप्शन में WhatsApp group भी मिल जाएगा, वहां वो भी ज्वाइन कर सकते हैं, या नंबर से भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, आपको एज सच नोट्स जो हैं, अ, रीजनेबल रेट्स पे मिल जाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, नंबर सेकंड फीचर देखते हैं। Number second is territory. Territory, the ruler had to cede control of a specific part of their territory to the British. इसमें क्या करना था, जो इंडियन रूलर है इसको किसके हवाले, कुछ पार्ट अपनी टेरिटरी का किसके हवाले कर देना था, ब्रिटिशर्स के हवाले। मतलब डायरेक्टली अपनी टेरिटरी का कुछ हिस्सा, कुछ पार्ट किसके हाथ में दे, दे, दे देना था, ब्रिटिशर्स के हाथ में। Number third, foreign relations. The Indian rulers was not allowed to form alliances or relations with other Indian states or foreign powers without the consent of British. जो इंडियन रूलर्स हैं इन्हें इस चीज़ की इजाज़त नहीं दी जाती थी कि वो किसी तरह की अलायंस बनाए या किसी तरह की रिलेशन बनाए बाकी इंडियन स्टेट्स के साथ, या इंडियन स्टेट्स के ही साथ नहीं बल्कि अगर कोई फॉरेन पावर्स है या फॉरेन कंट्री उसके साथ भी किसी तरह की रिलेशन या किसी तरह के भी एग्रीमेंट या अलायंस बनाने की इन्हें इजाज़त नहीं थी, इनको अलाउ नहीं किया जाता था। किसके बगैर? ब्रिटिश कंसेंट के बगैर, ब्रिटिश प्रेजेंस के बगैर। जो चीज़ भी करनी होगी उसमें ब्रिटिश की मुदाखलत होनी जरूरी है। चलिए, British intervention in administration. British intervention ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ब्रिटिश इंटरवेंशन इन एडमिनिस्ट्रेशन की इस तरह से ब्रिटिश जो है एडमिनिस्ट्रेशन में, हुकूमत में पूरी तरह से अब मुदाखलत करने लगा, इंटर, इंटरफेयर करने लगा। The subsidiary alliance granted the East India Company the right to interfere, uh, in the internal affairs of the states, including matters of administration and foreign policy. जो subsidiary alliance ये एग्रीमेंट किया गया, ये जो पॉलिसी इंप्लीमेंट की गई, इससे ईस्ट इंडिया कंपनी को एक राइट मिला। कौन सा राइट मिला? कि वो इंटरफियर कर सकती है। सॉरी, यहां पे इन्फियर लिखा हुआ है, इंटरफियर है ये, ठीक है, इंटरफियर इन द इंटरनल, जो भी इंटरनल, जो अंदरूनी मसले हैं उनमें, स्टेट के अंदरी अंदरूनी मसले जो हैं उनमें ये आप इंटरफियर कर सकती है, मुदाखलत कर सकती है, जिसमें कौन कौन से मैटर्स आ सकते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन को के हो, चाहे हुकूमत के हो, या फिर फॉरेन पॉलिसी हो, बाकी कंट्रीज के साथ रिलेशन हो, कोई भी किसी भी तरह की चीज, किसी भी तरह का एग्रीमेंट या अलायंस हो, उसमें आप British East India Company interfere कर सकती है। ये राइट मिल गया subsidiary alliance के थ्रू किनको? ब्रिटिशर्स को, ईस्ट इंडिया कंपनी को। अब लास्ट में एक पैराग्राफ देख लेते हैं। The subsidiary alliance system allowed the British to maintain a network of controlled states across India. तो ये जो subsidiary alliance सिस्टम बनाया था इन्होंने, इससे ब्रिटिशर्स को क्या फायदा हुआ? इन्होंने एक नेटवर्क स्टेट्स ऑफ स्टेट्स का एक नेटवर्क कंट्रोल में, अपने कंट्रोल में लाया। इंडिया के अंदर एक स्टेट्स का एक नेटवर्क अपने कंट्रोल के अंदर लाया। किसके थ्रू, किस चीज की हेल्प से? इसी subsidiary alliance की हेल्प से।
Okay, effectively extending their control without direct administration. इन्होंने बहुत अच्छे तरह तरीके से कंट्रोल को एक्सटेंड किया, बढ़ाया, लेकिन without direct administration. Direct administration इन्होंने नहीं की। देखो ये इनकी चाल थी। चाल क्या थी, इन्होंने इंडियन टेरिटरीज में रूलर्स तो इंडियन ही रखे, लेकिन उन्हें रूल करने का कोई भी ऐसा सोर्स नहीं रखा कि वो अपने मन से या अपनी मर्जी से वो रूल कर सकते। उन्हें पपेट्स बना दिया गया ब्रिटिशर्स का, जो ब्रिटिशर्स उन्हें बोलेंगे वो उन्हें करना था। It provided a means for the British to have exert control, collect revenue, manipulate the internal affairs of the princely states. तो देखिए ये subsidiary alliance से एक रास्ता बन गया, एक मीन बन गया ब्रिटिशर्स के लिए कि वो अपने कंट्रोल को एग्जर्ट कर सकते हैं, ठीक है, कलेक्ट कर सकते हैं रेवेन्यू इंडियन टेरिटरीज में, इंडियन प्रोविंसेस में, या इन जो, जो भी इंटरनल अफेयर्स में उनमें मैनिपुलेशन कर सकते हैं, उनमें इंटरफियरेंस कर सकते हैं प्रिंसली स्टेट्स की। मतलब पूरी तरह से यहाँ पे एक्सप्लॉयटेशन करने का उन्हें एक मौका मिला। किसके थ्रू? इन्हीं इसी subsidiary alliance के थ्रू। I hope guys कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा कि, अ, subsidiary alliance क्या था, अ, इसका मेन मकसद क्या था, एम क्या था subsidiary alliance का। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स भी मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाऊंगा, एग्जाम पर्पस के लिए नोट्स हैं। अ, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं कि अगर आपको नोट्स चाहिए हो तो आप मुझे WhatsApp पे मैसेज कर सकते हैं, नंबर मैंने दे रखा हुआ है डिस्क्रिप्शन में। आप हमारा WhatsApp group भी ज्वाइन कर सकते हैं, रीजनेबल रेट्स पे आपको, अ, मिल जाएंगे नोट्स, ठीक है। बाकी आप अपने दोस्तों के साथ भी ये वीडियो शेयर करें ताकि वो भी यहां से देख सके और इन, अ, वीडियोस को देख सके और इन टॉपिक्स को अच्छे से पढ़ सके।